शुभ प्रभात प्यारे बच्चों, आज हम कक्षा पाँच विषय हिंदी अविकारी शब्द क्रिया विशेषण के विषय में पढ़ेंगे। इस अध्याय में हम क्रिया विशेषण व क्रिया विशेषण के भेदों के विषय में विस्तार से जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ कुछ उदाहरण लिखे गए हैं जिन्हें पहले मैं आपके सामने पढ़ रही हूँ। रमेश वहाँ खेल रहा है। महेंद्र दिल्ली कल जाएगा। कछुआ धीरे धीरे चलता है। अधिक खा लिया, अब चूरन खा लो। यहाँ कुछ शब्द रंगीन लिखे हुए हैं, जैसे वहाँ, कल, धीरे धीरे और अधिक। वहाँ शब्द खेल रहा है, क्रिया का स्थान बता रहा है, अर्थात जो बच्चा है वो किस जगह पे खेल रहा है, जो ये वहाँ शब्द है उस वो वाला स्थान बताता है। कल शब्द से दिल्ली जाने के समय का पता चल रहा है, अर्थात जो महेंद्र है वो कल दिल्ली जाएगा, आने वाले कल अर्थात भविष्य काल की ओर को अंकित कर रहा है और कल समय बता रहा है कि कल वह जाएगा। धीरे धीरे शब्द रीति को बताते हैं और अधिक शब्द किसी भी चीज़ की मात्रा को बता रहा है, अर्थात वहाँ, कल, धीरे धीरे, अधिक शब्द जो हैं वो क्रिया की विशेषता बता रहे हैं। क्रिया अर्थात खेलना क्रिया है, जाना क्रिया है, चलना क्रिया है और खाना क्रिया है। तो इन क्रियाओं के आगे जो शब्द लगे हैं जो कि स्थान, समय, रीति और मात्रा को बता रहे हैं, ये सभी उस क्रिया की विशेषता हैं। तो बच्चों, क्या परिभाषा बनी? जिन शब्दों से क्रिया की विशेषता का पता चलता है उन्हें क्रिया विशेषण, विशेषण शब्द जो है विशेषता बताता है और क्रिया आगे से लगा है तो उन जो क्रिया शब्द की विशेषता हुई उन्हें हम बोलेंगे क्रिया विशेषण। तो जिन शब्दों से क्रिया की विशेषता का पता चलता है उन्हें क्रिया विशेषण कहते हैं। जैसे वह धीरे धीरे चलता है, इस वाक्य में चलना क्रिया है और धीरे धीरे उसकी विशेषता है, अर्थात जो धीरे धीरे शब्द है वो क्रिया विशेषण शब्द हुआ, क्योंकि यह शब्द क्रिया की विशेषता बता रहा है। तो ये हुआ क्रिया विशेषण। क्रिया विशेषण के भेद। क्रिया विशेषण के मुख्य रूप से चार भेद होते हैं। रीतिवाचक क्रिया विशेषण, स्थानवाचक क्रिया विशेषण, कालवाचक क्रिया विशेषण और परिमाणवाचक क्रिया विशेषण। अब हम एक एक करके इनके विषय में विस्तार से अध्ययन करेंगे। तो चलिए सबसे पहले शुरू करते हैं रीतिवाचक क्रिया विशेषण। पहले मैं आपके सामने कुछ उदाहरण पढ़ रही हूँ। मोहन इस पाठ को ध्यान पूर्वक पढ़ रहा है। धीरे चलो वरना गिर जाओगे। अर्थात जो शब्द क्रिया के करने या होने की रीति, रीति का अर्थ होता है विधि, कि वह काम कैसे हो रहा है, ध्यान से हो रहा है, धीरे धीरे हो रहा है, तेज हो रहा है, अर्थात काम को करने की जो विधि है वह क्या है। तो ऐसे शब्द जो कि क्रिया के करने या होने की रीति या फिर विधि प्रकट करें उसे रीतिवाचक क्रिया विशेषण कहते हैं। जैसे जल्दी, अचानक, ध्यानपूर्वक, धीरे, ये सभी रीतिवाचक क्रिया विशेषण के उदाहरण हैं, क्योंकि इनसे क्रिया के होने की विधि का पता चलता है कि कोई भी काम जल्दी हो रहा है, अचानक हो रहा है, ध्यानपूर्वक हो रहा है या फिर धीरे धीरे हो रहा है। अर्थात जो क्रिया हो रही है वो किस प्रकार से हो रही है या फिर किस विधि से हो रही है। तो अर्थात ऐसे शब्द जो कि क्रिया के होने की विधि को प्रकट करें उन्हें हम रीतिवाचक क्रिया विशेषण कहते हैं। अगला है आपका स्थानवाचक क्रिया विशेषण। स्थानवाचक, जैसा कि आप नाम से समझ सकते हैं, स्थान अर्थात पहले मैं कुछ एग्जाम्पल बताती हूँ। उदाहरण, मोहन घर के भीतर सो रहा है और गाय इधर आ रही है। अर्थात जिस शब्द के द्वारा क्रिया के होने का स्थान पता चले, जैसे मोहन सो रहा है, सोना उसकी क्रिया है, लेकिन वह किस स्थान पे है, घर के भीतर। तो भीतर शब्द जो है वो उसके क्रिया करने के स्थान को बता रहा है, अर्थात मोहन घर के भीतर सो रहा है। तो जो भीतर शब्द है वो स्थानवाचक क्रिया विशेषण है। गाय इधर आ रही है, गाय आ रही है, आ रही है शब्द जो है वो क्रिया शब्द है और इधर अर्थात इधर शब्द गाय के आने का स्थान बता रहा है। तो ऐसे शब्द जिन शब्दों के द्वारा क्रिया के होने का स्थान पता चले उसे स्थानवाचक क्रिया विशेषण कहते हैं। जैसे यहाँ, वहाँ, बाहर, भीतर, इधर, उधर, ये सभी उदाहरण स्थानवाचक क्रिया विशेषण के हैं। अगला है कालवाचक क्रिया विशेषण। तो देखिए यहाँ कुछ उदाहरण लिखे हुए हैं। मैं सुबह घूमने जाता हूँ, तुम अभी चले जाओ। कालवाचक, काल का अर्थ होता है समय, जैसा कि हमने इससे पहले काल पढ़ा था। काल तीन प्रकार के होते हैं, भूतकाल, भविष्यकाल, वर्तमान काल। तो वैसे ही काल को हम बोलते हैं समय। तो अर्थात कालवाचक क्रिया विशेषण अर्थात समयवाचक, समय बताने वाला, ठीक है। तो देखिए मैं सुबह घूमने जाता हूँ, घूमना एक प्रकार की क्रिया है और सुबह का जो शब्द है वो समय बता रहा है कि घूमने का समय क्या है, सुबह है।
तुम अभी चले जाओ, चले जाना एक प्रकार की क्रिया है और अभी, अभी जो शब्द है वो समय को बता रहा है कि अभी यहाँ से चले जाओ। तो देखिए उदाहरण से हम क्या समझते हैं कि जो शब्द क्रिया के होने का समय प्रकट करे उसे कालवाचक क्रिया विशेषण कहते हैं। जैसे आज, कल, परसों, अब, जब, अभी, तुरंत, प्रतिदिन, दिन भर, लगातार। ये सभी शब्द कालवाचक क्रिया विशेषण के उदाहरण हैं। अर्थात जो शब्द हमें किसी भी क्रिया के होने का समय बताएं उन्हें हम बोलते हैं कालवाचक क्रिया विशेषण। अगला और आखिरी है परिमाणवाचक क्रिया विशेषण। परिमाण का अर्थ होता है किसी भी चीज़ की मात्रा। तो देखिए उदाहरण, वह जल अधिक पीता है, हरि कम पढ़ता है। अर्थात ऐसे शब्द जो कि क्रिया की मात्रा या फिर परिमाण का बोध कराते हैं उन्हें हम परिमाणवाचक क्रिया विशेषण कहते हैं। जैसे वह जल अधिक पीता है, पीना क्रिया है और अधिक जो है वो उसके पीने की मात्रा बता रहा है कि वह जल कितना पी रहा है। ऐसे ही हरि कम पढ़ता है, पढ़ना उसके द्वारा की गई क्रिया है और कम जो शब्द है वो उसके पढ़ने की मात्रा को बता रहा है। तो ऐसे शब्द जो कि क्रिया की मात्रा या फिर परिमाण का बोध कराते हैं उन्हें हम परिमाणवाचक क्रिया विशेषण कहते हैं। अब देखिए विशेषण और क्रिया विशेषण में क्या अंतर होता है। विशेषण शब्द जो होता है यह संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता बताते हैं। तो विशेषण शब्द या फिर ऐसे शब्द जो कि संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताते हैं उन्हें हम विशेषण शब्द कहते हैं। लेकिन क्रिया विशेषण जो होता है वो केवल क्रिया की विशेषता बताते हैं। अर्थात ऐसे शब्द जो कि केवल क्रिया की विशेषता बताएं उन्हें हम क्रिया विशेषण कहते हैं। और विशेषण में संज्ञा या सर्वनाम किसी की भी विशेषता बताई जा सकती है शब्दों के द्वारा। विशेषण शब्दों में लिंग वचन के अनुसार परिवर्तन होता है, जबकि क्रिया विशेषण में परिवर्तन नहीं होता है। अधिक, कम, ज़्यादा, कल, वहाँ, ये सभी क्रिया विशेषण शब्द हैं जिनमें कोई परिवर्तन नहीं होता है। लेकिन जो विशेषण शब्द होते हैं उनमें क्रिया के अनुसार परिवर्तन होता है। जैसे अच्छा लड़का, तो जो लड़के की विशेषता है वो अच्छा, तो अच्छा शब्द विशेषण है। तो देखिए लिंग के अनुसार इस विशेषण शब्द में परिवर्तन कर सकते हैं। जैसे पुल्लिंग के लिए हम इसे अच्छा इस्तेमाल करेंगे और स्त्रीलिंग के लिए अच्छी। तो अर्थात जो विशेषण शब्द हैं वो लिंग वचन के अनुसार परिवर्तित हो जाते हैं, जबकि क्रिया विशेषण परिवर्तित नहीं होते हैं। इसलिए विशेषण को विकारी शब्द और क्रिया विशेषण को अविकारी शब्द कहते हैं।
अर्थात जो शब्द परिवर्तित हो सकते हैं वो सभी विकारी शब्द होते हैं और जो परिवर्तित नहीं होते हैं वो हर, जो कि हर समय एक से रहते हैं वो अविकारी शब्द कहलाते हैं। तो ये था आज का अध्याय क्रिया विशेषण व उनके भेद। उम्मीद है कि आप लोगों को ये पाठ समझ में आया होगा। अब आप ध्यान से इस वीडियो को देखिए और समझिए। धन्यवाद।